वेल्कम बैक तु श्टॉक्स पावर यूटूब चैनल तो आज आप एम जिन्दाल श्टीलाइन पावर स्टॉक के इंट्राडे लेवल्स और विकली लेवल्स आपे चेक करेंगे और लेटे सब लेट यापे चेक करेंगे तो जिन्दाल श्टीलाइन पावर स्टॉक की बात power stock के लिए तो 330 पर support लेकर bounce back हो सकता है और 328 तो breakout मिलता है तो नीचे 324 तक आने के chances दिखाई दे सकते है जबकि 32 328 सब्वेट के bounce back होता है तो उपर 332 पर रिइश्न लग सकता है और 332 को breakout मिलता है तो 334 तक easily जा सकता है तो 334 लेवल्ट यह पर ब्रेकाउट मिलता है तो 338 जाने के चांसे से आप दिखाई दे सकते तो इंपोर्टन्ट लेवल्स मंदे के लिए इंट्राइब के लिए इंपोर्ट लेवल्स पे सपोर्ट एंड रेजिश्टन लेने के चांसे ज्यादा रहेंगे आप आप देख सेदें जिंदाल श्टिल पावर स्टॉक के तो जिंदाल श्टिल पावर स्टॉक के बागी के डिटेल लेके जाए जैसे कि अपर आप देख सेदे की मुइंग एवरेज भी देखा जाए फाइव मिनिट के चार्ट्रे में तो मुइंग एवरेज की बात की जातों आप अपर अपर 338 के करीब है तो अपर जाता है तो 338 लेवल तक जाता है तो रिजिश्टन लगने के चांसे रहेंगे और गप से उपर उपन होता है और सुबर सुबर ब्रेक आउट भी मिलता है 200 मिंग एवरेज को जो कि बुलू कलकर में तो एक अच्छी बाइंग सार में मुमेंट एखने को मिल सकते है देखा जाए डेली चार्ट प्रेम की बात की तो यह पर आप देख सते है कि मंतली जो सपोर्ट हुआ ने उसका सपोर्ट फ्राइडे की दिन लेता हो नजर आ चुका था यह पर जिन्दा श्टिल आन पावर स्टॉक तो देखा जाए तो आपर सपोर्ट वन जो है तर्गी सपोर्ट लेकर बाउंस बैक हो चुका था उपर के साइड तो यह सपोर्ट पो ब्रेक आउट डेता है तो 300 लेवल तक नीचे गिराओट होने के चांसे दिखाए दे सकते जिन्दाल श्टिल आन पावर स्टॉक में तो यह लेटेस अब्लेट जिन्दाल श्टिल आन पावर टॉक के लिए